Hello dear students, welcome to the EduRudram Success Classes. Dear student, मैं विमल चौधरी एक बार फिर से आप सभी के सामने एक और, बल्कि एक नहीं दो पेपर का एनालिसिस लेकर आया हूं। आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। बीटेक सेकंड ईयर का जो साइंस बेस्ड इलेक्टिव सब्जेक्ट होता है उसमें काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, जिसमें दो सब्जेक्ट जो मेरे द्वारा और अजय सर के द्वारा पढ़ाए गए हैं, उनमें मैं अगर बात करूँ तो उन दोनों पेपर का मैं यहाँ पर एनालिसिस करने वाला हूँ, जिसका नाम है, एक तो है डिजिटल Electronics जिसका कोड है B O E three one zero, और दूसरा सब्जेक्ट है Electronics इंजीनियरिंग जिसका कोड है बी ओ सॉरी थ्री नहीं फोर वन जीरो, और दूसरा सब्जेक्ट है Electronics इंजीनियरिंग जिसका कोड है B O E four zero nine, ठीक है, यानी कि B O E four one zero and B O E four zero nine. Clear. ये दोनों सब्जेक्ट के पेपर का एनालिसिस हम करने जा रहे हैं। आपने थंबनेल पे देख लिया होगा, और जो स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स इस वीडियो को अगर देख रहे हैं तो मैं उनसे राय दूंगा कि वो भी जरूर पेपर का एनालिसिस जरूर देखें, Electronics के पेपर का एनालिसिस जरूर देखें जिनका Electronics का पेपर है, उन्हें भी आइडिया लगेगा किस तरह से Electronics से क्वेश्चन बनते हैं। बाकी अब Electronics का पेपर आने वाला है फर्स्ट ईयर का, तो टेंशन नहीं लेनी है, कल से आपको Electronics पे और भी बहुत सारी वीडियोस मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, पेपर का एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट कोट है जो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से सभी स्टूडेंट्स को क्या करेगा, मोटिवेट करेगा। तो चलिए मैं इसको पढ़ देता हूं एक बार ही, देख लीजिएगा आप क्या है। हर सपने को अपनी सांसों में रखो, हर सपने को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, हर सपने को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाहों में रखो, ये जीत तुम्हारी है, बस अपने सपनों को अपनी निगाहों में रखो। जी हाँ डियर स्टूडेंट, जो सपना लेकर आपने बीटेक में एडमिशन लिया है उस सपने को अपनी निगाहों में ज़रूर रखना है। देन उसके बाद बीटेक को अच्छे से अपने सपने को, जो अपना टारगेट है उसे अचीव करने के लिए उस लक्ष्य की ओर धीरे धीरे एक एक कदम बढ़ाना है और एक एक पेपर को क्लियर करते जाना है और बहुत अच्छा स्कोर करता जाना है, करते जाना है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, मैं पेपर का एनालिसिस स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करूंगा डिजिटल Electronics की, ठीक है, जिसका कोड है B O E four one zero, B O E four one zero, जो डिजिटल Electronics का पेपर था आप सभी का, और जो आपने बहुत अच्छा दिया होगा आज पेपर, और जहां तक मुझे लगता है आप सभी का पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ होगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट, इस पेपर पे मैं बात कर लेता हूँ। देखो पेपर बहुत ज़्यादा इजी आया था। कौन सा है, सब्जेक्ट कोड है B O E four one zero, जिसका नेम है डिजिटल Electronics. बहुत ही ज़्यादा इजी पेपर आया है, बहुत ही ज़्यादा इजी पेपर, जितना पढ़ा रखा है सब कुछ उसी में से है। चलिए मैं पेपर एक बार आपको दिखा देता हूँ, वैसे तो आपने देखा ही है, करके आए हैं, चलिए फिर भी कोई बात नहीं, देख लेते हैं क्या है। सेक्शन ए की अगर मैं बात करूं।
सेक्शन ए की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो सेक्शन ए में आपके टोटल सेवन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और सेवन में सेवन के सेवन करने कंपलसरी होते हैं, जो कितने फोर्टीन मार्क्स के हो जाते हैं। तो सबसे पहला ही क्वेश्चन क्या है, convert the decimal number, number कौन सा दिया हुआ है decimal forty seven to its binary equivalent. कितना सिंपल है, बाइनरी इक्विवेलेंट में इसको कन्वर्ट करना है तो किसी भी डेसिमल नंबर को किसी में भी कन्वर्ट करना हो, किसी भी मतलब डेसिमल नंबर को किसी में भी कन्वर्ट करना हो, एक ही प्रोसेस होता है। और किसी भी बेस को अगर डेसिमल में यानी कि बेस टेन में कन्वर्ट करना है तो उसका भी एक ही प्रोसेस होता है, ठीक है। तो बस 47 को 2 से इस तरीके से डिवाइड करते चले जाना था और आप अपना आंसर फाइनली कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए मैं इसका आंसर कैलकुलेट करके आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। छोटा सा है तो टू टू जब फोर हो जाएगा यहाँ पर, और टू थ्री जब सिक्स हो जाएगा, वन कैरी बचेगा तो वन यहाँ पर फॉरवर्ड हो जाएगा, टू टेन टू वन या टू और टू वन या टू, फिर से वन बचेगा, फिर से यहाँ वन फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर यहाँ आगे देखेंगे तो कितना होगा, टू फाइव या टेन होगा, फिर से वन बचेगा, आगे फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर टू से डिवाइड करेंगे, टू टू जब फोर होता है, फिर से वन बचे यहाँ पर, फिर टू से डिवाइड करेंगे, टू वन या टू होता है, और आगे कितना बचा यहाँ पर, जीरो बचा। तो यहाँ से इस तरीके से ऊपर की तरफ लिख देते हैं तो कितना बना, one zero one one one, कितने बने, one two three four, one two three four base two. जिसका जिस स्टूडेंट का भी ये आंसर होगा उसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, उसको पूरे टू मार्क्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो I hope आपको ये वाला क्लियर हो गया होगा। 47 को हम बाइनरी इक्विवेलेंट, बाइनरी इक्विवेलेंट ये होता है 47 का, ठीक है। क्लियर होगी बात यहाँ पर। चलिए आगे चलता हूँ मैं। कहीं अगर मेथड समझ गया किस तरीके से करना है, कहीं कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक हो गई होगी तो कमेंट करके बता दीजिएगा, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगले क्वेश्चन की बात करूं मैं, explain the difference between signed and unsigned binary numbers. जो साइंड नंबर्स है और अनसाइंड नंबर्स होते हैं, एक्चुअल में साइंड नंबर क्या होते हैं, जैसे मान लो सपोज करो one zero one one zero one मैंने इस तरीके से लिख दिया, तो अगर ये साइंड नंबर है तो इसमें क्या होगा, ये वाला जो नंबर है जो सबसे एल एस बी होती है, दो हमारी बिट्स होती हैं यहाँ पर, ये क्या होती है हमारी, ये यहाँ पर एम एस बी होती है और ये क्या होती है हमारी एल एस बी होती है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट और मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। नहीं सॉरी मैंने गलत बता दिया यहाँ पर, ये एल एस बी होती है इधर, ठीक है। यहाँ पर अगर देखेंगे टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, इस तरीके से नंबर होते हैं। और इधर जो होती है ये हमारी एमएसबी हो जाती है, least significant bit, most significant bit. तो ये जो एमएसबी होती है, ये वाली जो बिट होती है सबसे इधर साइड वाली, ये अगर वन है तो ये हमारा अगर साइन नंबर है तो वो नेगेटिव यानी कि नेगेटिव नंबर को इंडिकेट करता है, और अगर ये जीरो है तो ये पॉजिटिव नंबर को इंडिकेट करता है। तो वो नंबर हमारे साइंड होते हैं, और जिन्हें जो अनसाइंड होते हैं उसमें ये जो वन और जीरो होते हैं ये नेगेटिव या पॉजिटिव इंडिकेट नहीं करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, explain the working principle of a multiplexer. Multiplexer के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा बताना था, मल्टीप्लेक्सर का वर्किंग प्रिंसिपल यहाँ पर एक्चुअल में बताना था। मल्टीप्लेक्सर क्या करता है, मैनी इनपुट सिंगल आउटपुट, यानी कि मैनी इनपुट वन आउटपुट देता है, यानी कि कितने भी इनपुट हम अप्लाई करें वो आउटपुट केवल सिंगल देता है। और साथ में टू की पावर एन, अगर एन इनपुट्स है हमारे तो टू की पावर एन सेलेक्ट लाइन्स हमारी वहां पर होती हैं। जैसे मैं अगर बात करूं eight is to one, eight is to one अगर मल्टीप्लेक्सर है।
कौन सा है? एट इस टू वन। अगर मल्टीप्लेक्सर है हमारा तो एट इनपुट लाइन्स होंगी इसमें, one two three four five six seven eight, कहाँ से? I naught to I seven, ठीक है। और वन आउटपुट होगा सीधा सीधा वाई। और इसमें कितनी सेलेक्ट लाइन हो जाएंगी, कितने, मैंने क्या बताया, अगर एन इनपुट है, एन इनपुट है और N input equal to two की पावर, सॉरी एन इनपुट नहीं, या जो भी इनपुट हमारे एन से इनपुट डिनोट कर दो या आई से डिनोट कर दो, कहने का मतलब यह है कि टू की पावर एन इक्वल टू, अगर मैं इनपुट लिखता हूँ यहाँ पर तो ये जो एन होंगे ये हमारी सेलेक्ट लाइन होती है एक्चुअल में। तो टू की पावर अगर मैं थ्री लिखूंगा तो कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो एट हमारे इनपुट्स हैं, तो इनपुट्स हमारे हो गए एट, तो एन क्या बनना है यहाँ पर, थ्री बनना है, तो यहाँ पर थ्री सेलेक्ट लाइन हो जाएंगे, ठीक है। तो एक्चुअल में मल्टीप्लेक्सर का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, किस वर्किंग प्रिंसिपल पे काम करता है कि मैनी इनपुट्स वन आउटपुट। अगला क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, differentiate between latches and flip flop. कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, लैच एंड फ्लिप फ्लॉप में डिफरेंशिएट करना है तो लैच में क्लॉक यूज नहीं करते और फ्लिप फ्लॉप में हम क्लॉक पल्स यूज, क्लॉक यूज करते हैं। आपने देखा होगा ना लैच, एस आर लैच मैंने पढ़ाई रखा है बहुत अच्छे से, ठीक है। इस तरीके से बना रखा होगा, अगर नैंड के थ्रू बना रखा होगा, ठीक है। ये तो हमारा क्या हो गया, बस लैच हो गया। अगर हम यहाँ पर इनपुट अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पर हमारा क्यू और क्यू बार अगर आउटपुट मिल रहा है, ठीक है। और अगर इसी को मुझे क्या बनाना है, फ्लिप फ्लॉप बनाना है, तो मैं यहाँ पर एक क्लॉक पल्स और यहाँ पर अप्लाई कर दूंगा इस तरीके से, सीपी जिसको मैं बोलता हूँ, और इन दोनों पर इनपुट अप्लाई करूंगा, तो ये हमारा क्या हो जाता है, हमारा फ्लिप फ्लॉप हो जाता है। तो फ्लिप फ्लॉप में और क्लॉक पल्स में, सॉरी लैचेस में क्या डिफरेंस है, लैचेस में हम कोई क्लॉक पल्स यूज नहीं करते, जबकि फ्लिप फ्लॉप में हम क्लॉक पल्स यूज करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, what is state reduction in sequential circuit. State reduction के न्यूमेरिकल मैंने बहुत अच्छे से आपको करा रखे हैं। स्टेट रिडक्शन डायग्राम भी हम बनाते हैं। स्टेट को हम क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। उसमें जो हमारी स्टेट्स दी होती हैं, नंबर ऑफ स्टेट ज़्यादा होती हैं, तो हम उनको रिड्यूस कर सकते हैं विद डिफरेंट डिफरेंट मेथड से। मैंने पूरे न्यूमेरिकल आपको बहुत अच्छे से समझा रखे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, explain the difference between synchronous and asynchronous sequential circuit. Synchronous और एसिंक्रोनस सिक्वेंशियल सर्किट के बीच में जो डिफरेंस है वो ही मैंने आपको, अगर आप देखी होगी आपने वीडियो वन शूट भी अगर देखी होगी, उसमें बहुत अच्छे से आपको समझा रखी है, सारी चीज़ें पढ़ा रखी है वहाँ पर। अगला क्या है कि डिफरेंशिएट बिटवीन रोम रैम, ये तो आप जानते ही होंगे, बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं कंप्यूटर। अगर आपने कहीं किसी भी ट्वेल्थ तक अगर किसी भी क्लास में आपने कंप्यूटर पढ़ा होगा तो रोम और रैम के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, रीड ओनली मेमोरी और रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। फिर मेमोरीज के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होगा। चलिए डियर स्टूडेंट्स, तो मैं आगे चल लेता हूँ। अब यहाँ पर हमारा एक सेक्शन कंप्लीट हो गया। तो सारे क्वेश्चन, ऐसा कोई सा क्वेश्चन नहीं जिसको आप नहीं लिख सकते थे। सेवन के सेवन क्वेश्चन बहुत आसानी से आपने कर लिए होंगे। और मैं, मैं मुझे ऐसा लगता है बल्कि कि आपका जो डिजिटल Electronics का पेपर गया होगा ना, बहुत ज़्यादा अच्छा पेपर गया होगा। चलिए सेक्शन बी में अगर मैं बात करूं, जो क्वेश्चन नंबर टू के लिए होता है, इसमें टोटल फाइव क्वेश्चन हमारे होते हैं। तो चलिए इन क्वेश्चन पे हम बात कर लेते हैं, ठीक है।
क्या है सबसे पहले क्या कह रहा है कि एक्सप्लेन, देखो न्यूमेरिकल ना दे के क्या दे दिया उसने, थ्योरी के फॉर्म में क्वेश्चन दे दिया। Explain the Quine McCluskey method, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, दूसरा नेम इससे देखो आप कंफ्यूज होंगे होंगे यहाँ पर, ये एक्चुअल में कौन सा मेथड है, टेबुलर मेथड है। टेबुलर मेथड आपको मैंने बहुत अच्छे से न्यूमेरिकल बहुत बढ़िया करके अच्छे से समझा रखे हैं, न्यूमेरिकल करा के, जिन्होंने डिटेल कोर्स हमारा परचेस कर रखा है ना उनको सबको बहुत अच्छे से बहुत ईजिली वे में उन्होंने कर लिया होगा, कर लिया होगा यहाँ पर। तो इसको टेबुलर मेथड भी बोलते हैं, इसी का ही नहीं है टेबुलर मेथड भी फॉर लॉजिक मिनिमाइजेशन, ठीक है। उसको एक्सप्लेन करना, how does it differ from the Karnaugh map method, यानी कि के मैप से किस तरह से डिफर रहता है, यानी कि डिफरेंट रहता है। तो करना क्या था इसमें, एक आपको इसको एक्सप्लेन करने के लिए सीधा सीधा एक एग्जाम्पल पकड़ लेना था, एग्जाम्पल अपनी तरफ से बना लेना था और उसको एग्जाम्पल के तौर पर समझाते हुए इसको समझा देते हैं, ठीक है। और किस तरह से कार्नॉफ मैप से डिफरेंट होता है ये थोड़ा सा एक दो लाइन उसके बारे में लिख देते हैं, आपको पूरे मार्क्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए जिसने ये नहीं किया होगा तो ये कर ही लिया होगा। फिर explain the working and application of multiplex display, जो मल्टीप्लेक्स डिस्प्लेज हमारे होते हैं, ये वाला क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है जो मैंने आपको नहीं पढ़ाया अपने डिजिटल Electronics में कभी भी। ये वाला क्वेश्चन मैंने नहीं बताया, जो नहीं बताया उनको मैं आपको बता दूंगा कि ये मैंने नहीं बताए हैं, ठीक है। मल्टीप्लेक्स डिस्प्लेज के बारे में मैंने आपको नहीं बताया तो इसलिए मैंने इसको मार्क कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अगला क्या है, बहुत अच्छे से समझाया, बहुत बहुत बढ़िया करके पढ़ाया कि describe the working and application of ring counter. Ring counter क्या होता है, उसकी क्लॉक पल्स रिपीट होती रहती हैं। फिर एक्चुअल में आपने देखा होगा अगर हमने इस तरीके से फोर बिट के लिए बना रखा है तो इस तरीके से जो हमारा आउटपुट पास होगा आगे इस तरीके से वही इसका आउटपुट जो होगा फाइनली इनपुट पे कनेक्ट हो जाता है। तो यही हमारा क्या हो जाता है, रिंग काउंटर होता है। और रिंग काउंटर मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ा भी रखा है, ठीक है। कोई एक एग्जाम्पल समझा देते हैं इसका। आगे अगर मैं बात करूं तो describe the design procedure of synchronous sequential circuit with an example. Design procedure बताना है आपको सिंक्रोनस सीक्वेंशियल सर्किट का, कितने अच्छे से आपको डिजाइन मैंने बताया है सिंक्रोनस सीक्वेंशियल सर्किट के भी और असिंक्रोनस सीक्वेंशियल सर्किट के भी, तो कोई सा भी एक पकड़ लेना था आपको और बता देना था वहां पर। इस ये जो डिजिटल Electronics का पेपर आता है ना, एक्चुअल में लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था और इस बार भी ऐसा ही देखने को मिला है। काफ़ी सारी चीज़ें हमें अपनी तरफ से बना के, मतलब अपनी तरफ से एग्जाम्पल को या एज्यूम करके लेके चलनी पड़ती हैं समझाने के लिए, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। लास्ट क्वेश्चन क्या है इसमें, describe the structure and operation of DCTL, direct coupled transistor logic. TTL आपको बहुत अच्छे से बताया है मेरे ख्याल से, आई थिंक डीसीटीएल का मुझे कंफर्म नहीं है कि बताया नहीं बताया। चलो इस क्वेश्चन को भी मैं अगर मार्क कर दूं कि नहीं बताया तो आपको तीन क्वेश्चन करने थे, तो आप ए बहुत आसानी से कर सकते हैं यहाँ पर, सी बहुत आसानी से कर सकते हैं और डी बहुत आसानी से कर सकते हैं, जिसने डिटेल में पढ़ी है चीज़ें, ठीक है, डिटेल कोर्स परचेज किया है जिसने। आगे मैं बात कर लेता हूँ सेक्शन सी की। अब सेक्शन सी में क्या होता है, तीन अलग अलग पांच क्वेश्चंस हमारे पास होते हैं, third fourth fifth six seven, दो दो उनमें क्वेश्चंस होते हैं, एक एक करना होता है, ठीक है। थोड़ा सा और इसको ऊपर कर लेता हूँ, थर्ड फोर्थ एक में ही आ जाएंगे एक बार में।
ठीक है, चलिए सेक्शन सी की अगर मैं बात कर लूँ यहाँ पर क्या है, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि why are NAND and NOR gate called universal gate. कौन नहीं जानता कि नैंड को और नॉर को यूनिवर्सल गेट क्यों कहा जाता है। कितना सिंपल क्वेश्चन है, very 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 simple question. NAND और नॉर को यूनिवर्सल गेट इसलिए बोला जाता है क्योंकि उनकी हेल्प से केवल सिंगल नैंड से हम कोई सा भी गेट, कोई सा भी लॉजिक मतलब बुलियन एक्सप्रेशन डिजाइन कर सकते हैं। ऐसी सिंगल नॉर से भी कोई सा भी लॉजिक गेट हम डिजाइन कर सकते हैं केवल सिंगल नॉर से। तो इसलिए दोनों यूनिवर्सल गेट कहलाते हैं क्योंकि दोनों ही गेट से हम सिंगल से भी कोई सा भी गेट डिजाइन कर सकते हैं। State and prove De Morgan's theorem. बताओ, इतना आसान क्वेश्चन सेवन मार्क्स में दे दिया है, बहुत सारे स्टूडेंट ने ये वाला ही क्वेश्चन पकड़ा होगा, लेकिन जिसका थोड़ा सा के मैप अच्छा होगा तो उसने के मैप पे गया होगा, क्योंकि के मैप में फुल मार्क्स यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगे और बहुत कम टाइम में आप कर लेंगे। क्या है कि minimise the given Boolean function using K map. K map की हेल्प से ये जो बुलियन फंक्शन दिया हुआ है इसको मिनिमाइज करना है and implement the simplified function using NAND gate only, और जो एक्सप्रेशन आएगा उसको नैंड गेट से डिजाइन करना है। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके बताते हैं कि सर इसका सॉल्यूशन बता दीजिएगा कैसे होगा। चलिए मैं थोड़ा सा इसका हल्का सा बता देता हूँ क्या बनेगा, कितना वेरिएबल है, कहाँ तक है, फिफ्टीन और फोर्टीन। इधर देखो डी में देखेंगे तो फोर्टीन तक जा रहा है और यहाँ पर फिफ्टीन तक, यानी कि फोर वेरिएबल का के मैप है। तो फोर वेरिएबल का के मैप हम सीधा सीधा यहाँ पर इस तरीके से डिजाइन कर लेंगे। ठीक है, एक लाइन ये हो गई हमारी, एक ये हो गई और एक ये हो गई। क्लियर, एक ये ऐसे और एक ऐसे, बहुत छोटा छोटा मैं बना रहा हूँ। तो ए बी सी डी दिया हुआ है, आप बस समझ लीजिएगा, आपके समझाने के लिए मैं केवल बना रहा हूँ यहाँ पर। एक सेकंड का टाइम दीजिएगा मुझे, मैं ज़रा पेन का साइज़ थोड़ा सही कर लूँ। हम्म, ए बी सी डी इधर लिख देंगे, zero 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 one one zero and sorry one one and one zero, ये वन वन हो जाएगा और ये one zero, zero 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 one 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 and one zero. ये तो वही पता ही है आपको, ये zero one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen. तो देख लो क्या क्या दिए हुए हैं। जीरो दिया हुआ है तो जीरो यहाँ पर होता है, वन लिख दिया। समेशन दिया हुआ है तो ये किसका है, पॉस फॉर्म का है, प्रोडक्ट ऑफ सम का या सम ऑफ प्रोडक्ट का, सम ऑफ प्रोडक्ट का है। दूसरा जीरो के बाद वन दिया हुआ है तो वन है तो वन यहाँ पर लिख दिया। टू कहाँ पर होता है, टू यहाँ पर होता है, टू यहाँ पर लिख दिया। ये इसको मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। देखो ये हो गया, ये हो गया पहला तो वन, एक वन यहाँ पर हो गया, एक वन यहाँ पर हो गया। फिर उसके बाद नाइन है तो एट ये होता है, नाइन ये वाला होता है। फिर उसके बाद इलेवन है, टेन ये हो जाएगा, इलेवन ये हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद फिफ्टीन है तो फिफ्टीन कौन सा होता है, ये वाला हमारा फिफ्टीन हो जाता है। Zero one two three four five six seven eight nine ten ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen, ये हो गए। अब जो डी ए डॉन केयर है उसको हम क्या क्रॉस से मार्क कर लेंगे, तो एट टेन और फोर्टीन, तो एट ये होता है, यहाँ पर क्रॉस कर लिया, या इसको मैं डिफरेंट कलर से कर देता हूँ।
ये वाला हो गया एक तो, ठीक है, क्रॉस डोंट केयर। एक क्या है, टेन एट नाइन टेन, ये क्रॉस हो गया। और लास्ट क्या है, फोर्टीन, तो ten eleven twelve thirteen fourteen ये है, तो ये हो गया। अब हमें यहाँ पर क्या करनी है, पेयरिंग करनी है। तो पेयरिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, देखो जरा समझो, बड़े से बड़े पेयर बनाना है तो क्या करेंगे, एक देखो आप देखो बहुत सारे स्टूडेंट ने पेयरिंग करने में क्या करा होगा, हमें ध्यान ये भी रखना होता है कि कम से कम पेयर बनाए, बड़े से बड़ा बनाए और कम से कम बनाए। रिडंडेंट ग्रुप से हमें बचना है, तो ग्रुप बनाने बनाते समय थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखना है। देखो बहुत सारे स्टूडेंट ने क्या करा होगा, एक फोर का तो ये बना लिया होगा कि सर फोर का बन गया, ठीक है चलो बन गया कोई बात नहीं। फिर क्या करा होगा, यहाँ से दो नीचे करके और दो ऊपर करके एक ये बना लिया होगा, चलो बहुत बढ़िया। और फिर ये चार का बना लिया होगा, चलो बहुत बढ़िया, चार चार के तीन बन गए सर, और एक दो का बना दिया होगा ये। तो बेटा ऐसा है, यहाँ पर चार चार के तीन ही बन रहे हैं, जिसने ये बना दिए होंगे इतने सारे, तो मैं बता रहा हूँ उनके गलत हो गए होंगे। जो तीन, जिसने तीन बनाए होंगे, कौन कौन से तीन, एक तो देखो ये वाला इस तरीके से, ये यहाँ से यहाँ नीचे जाएगा और यहाँ से यहाँ ऊपर जाएगा, एक ग्रुप बन गया। मुझे एक्स्ट्रा ग्रुप क्यों बनाने जब मेरा कम में काम चल रहा है, ठीक है। दूसरा ग्रुप कौन सा बन गया, एक ग्रुप ये बन गया चार का, दो ग्रुप बन गए। ऐसा है नहीं कि वन वन से मैं बना पा रहा था, चार का नहीं बना पा रहा था। एक ग्रुप तो ये बन गया ऊपर की तरफ, एक ग्रुप ये बन गया, दो ग्रुप बन गए। अब मेरा यही तो वन बच रहा है, अब इस वन के लिए मैं चार का बनाऊंगा। कैसे सर, वो ऐसे ये कॉर्नर उड़ा, उड़ा दिया मैंने ऊपर, ये नीचे की तरफ, ये नीचे की तरफ और ये ऊपर की तरफ, चारों कॉर्नर पे है, तो चार चार के तीन ग्रुप बन गए। तो एक्सप्रेशन कैसे लिखेंगे फाइनली, इसका एक्सप्रेशन क्या बनेगा, y इक्वल टू क्या बनेगा, पहले मैं जो नीचे और ऊपर किया है इसके लिए बना लेता हूं। तो यहाँ पर जीरो कॉमन है ऊपर, और यहाँ पर क्या कॉमन है, zero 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 one one zero one one and one zero. तो यहाँ पर भी जीरो कॉमन है, तो बी बार और यहाँ से क्या बनना है, सी बार। तो एक ग्रुप से तो बना B bar and C bar, plus दूसरे ग्रुप से क्या बनेगा, दूसरा ग्रुप में अगर ये वाला ले लूं तो यहां से क्या बनेगा, यहां से बना ए और यहां से क्या बना, यहां से बना मेरा सी, तो बना मेरा ए सी प्लस, अब मैं अगर बात करूं लास्ट वाले ग्रुप की, जो कॉर्नर वाला ग्रुप है, तो वहां से क्या बनेगा, यहां से बना जीरो, तो यानी कि बी बार, बी बार, और यहां से क्या बना जीरो, मतलब डी बार, तो बना प्लस के बाद B bar and D bar. तो फाइनल आंसर ये है B bar C bar plus A C plus B bar D bar. तो जिसका ये आंसर होगा, एक्सपेंस जिसने क्वेश्चन किया होगा वो उसका आंसर बिल्कुल सही होगा, ठीक है। और भाई इसको फिर क्या करना था, नैंड गेट से इंप्लीमेंट कर देना था, तो नैंड गेट से आपने इंप्लीमेंट कर ही लिया होगा। अब मैं आगे चल रहा हूँ, ठीक है। एक्सप्रेशन मैंने लिख दिया क्योंकि पेपर एनालिसिस कर रहा हूँ मैं, तो वरना फिर काफ़ी टाइम यहाँ पर लग जाएगा अगर मैं सारी चीज़ें बताता चलूँगा तो, ठीक है। चलिए नैन गेट से तो इंप्लीमेंट कर ही लिया होगा आपने। नैन गेट में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, पावर बस वो बार लगाना था उसका और फिर उसको प्लस वाले जो होते हैं उनको डॉट में चेंज कर लेना था, बस सिंपल। अब देखो अटेम्प्ट एनी, अब फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये दोनों ही बहुत आसान थे, दोनों में से बहुत सारे बच्चों ने ये भी किया होगा, ये भी आप कमेंट करके बताइएगा आपने थर्ड का कौन सा करा। एक्सप्लेन द वर्किंग, फोर्थ का पहला क्या कह रहा है, explain the working of a four bit magnitude comparator. बताओ फोर बिट मैग्नीट्यूड कंपैरेटर पूछ लिया इसने, बहुत लेंथी क्वेश्चन बना दिया इसने ये। One bit, two bit, three bit, four bit, four bit magnitude comparator ये पूछना तो चाह रहा होगा टू बिट मैग्नीट्यूड कंपैरेटर, लेकिन इसने पूछ लिया four bit magnitude comparator. Four bit magnitude comparator बहुत लेंथी हो गया है, पूछना चाह रहा होगा टू बिट, क्या होगा फोर बिट हम या इसका मतलब कैसे लेंगे, A one, A two, A three, A four, फिर उसके बाद B one, B two, B three and B four, इस तरह से फोर बिट मैग्नीट्यूड कंपैरेटर। इसके लिए जीरो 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 करके फिर पूरी टेबल बनानी है, टेबल बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। ये पूछना फोर बिट के लिए चाह रहा होगा तो टू बिट वाला चाह रहा होगा, that means A one, A two और बी वन, बी टू, ये ये पूछना चाह रहा होगा। ये बन गया टोटल फोर बिट इसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना, क्लियर। वैसे ये टू बिट होता है ये वाला जो मैंने बताया, फोर बिट तो ऐसे बनना चाहिए, तो आप कैसे बना के आए बताना जरा कमेंट करके। अब इसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये डाउट में है कि फोर बिट कौन सा पूछना चाह रहा है। एक्चुअल में ये टू बिट कहलाता है, टू इनपुट बिट्स हमारी एक टाइप की होगी, टू एक टाइप की होगी, दोनों को कंपेयर करा के जो हम लिखते हैं लेस देन ग्रेटर देन। ऐसी यहाँ पर वाले जो है फोर बिट तो एक्चुअल में ऐसे होंगे। तो ऐसा है कि अगर आपने फोर बिट वाला इस तरीके से कराया और पूरा ना बता के सिक्सटीन तक या एट तक बता दिया होगा तो भी सफिशियंट होगा, मोर देन इनफ होगा। लेकिन ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, design a full subtractor circuit with the decoder. यानी कि आपने eight is to three, three is to eight decoder देखा होगा, उसके अकॉर्डिंग सबट्रैक्टर बनाना है। एट इस टू थ्री होता है आई थिंक, या three is to eight, comment करके बताना। एंड टू और गेट, ये मैंने आपको पढ़ा रखा है ये वाला क्वेश्चन की सबट्रैक्टर हम बाय यूजिंग डिकोडर कैसे डिजाइन करते हैं, मैंने आज सर ने जरूर बताया होगा आपको ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो इसमें से अगर मैं इसमें कंफ्यूजन है तो आपने अगर ये वाला क्वेश्चन किया होगा तो ज़्यादा बेटर रहा होगा आपका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद, फोर के बाद अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर फाइव की एंड सिक्स की, और देखो तीनों ही आ जाएंगे क्या नहीं, सेवन नहीं आ रहा, तो चलिए फाइव की एंड सिक्स की हम बात कर लेते हैं यहाँ पर। बस बहुत जल्द मैं Electronics की भी बात करने वाला हूँ, ठीक है। क्या है फिफ्थ क्वेश्चन, क्या कह रहा है, derive the characteristic equation for D and T flip flop. बताओ इससे इजी क्वेश्चन मिलेगा, डी और टी फ्लिप फ्लॉप पूछ लिया छोटा सा, उसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन ड्राइव करके बतानी है। दैट मीन्स डी और टी फ्लिप फ्लॉप आपको बताने हैं, उसकी जो करेक्टरिस्टिक टेबल बनती है बाय यूजिंग के मैप सॉल्व करके दिखानी थी थोड़ी सी और बना देना था, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, draw and explain four bit universal shift register. Low universal shift register पूछ लिया, बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया है वन शूट वीडियो में भी। तो यूनिवर्सल शिफ्ट रजिस्टर या आपने कोई दोनों में से अगर मैं राय दूं तो यूनिवर्सल शिफ्ट रजिस्टर का सर्किट बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, टाइम वेस्टिंग है, ईजी तो है लेकिन टाइम वेस्टिंग है, तो आपको ये वाला क्वेश्चन करना चाहिए था इसके में।
कराए हुए हैं सारे ही, मैंने जो अभी तक नहीं कराए थे वो सेक्शन बी में दो क्वेश्चन है जो बताए नहीं थे उन पर मैंने सर्किल बना दिया था, लेकिन बाकी सारे कराए हुए हैं कहीं ना कहीं। अगर जिसने डिटेल कोर्स हमारा ले रखा होगा डिजिटल Electronics का और उसने पढ़ा होगा तो उसे सारा पेपर बहुत अच्छे से करके आया होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो क्या कह रहा है, what are hazards in digital circuit. बहुत अच्छे से अजय सर ने आपको समझाया हैजार्ड्स के बारे में, and how can they be eliminated, और उनको कैसे एलिमिनेट किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, discuss the concept of state equation, state table and state diagram in clocked sequential circuit. अगर ये नहीं करा होगा तो स्टेट डायग्राम वाला आपने कर दिया होगा। इसमें स्टेट डायग्राम वाले में पूरी चीजें पूछ ली, स्टेट इक्वेशन कैसे बनाते हैं। तो इसमें करना क्या था, इसमें एक क्वेश्चन अपने आप से लेना था, उस क्वेश्चन को एग्जाम्पल के तौर पर लेते हुए समझाते हुए चलना था, एक एक चीज बताते हुए चलते। स्टेट इक्वेशन ऐसे बनाते हैं जी, स्टेट टेबल वो टेबल इस तरीके से डिजाइन हो जाती है, और स्टेट डायग्राम फाइनली हम इस तरीके से जो बनता है वो इस तरीके से इस तरीके से बना लेते हैं इनपुट आउटपुट के लिए, ठीक है। तो ये मैंने स्टेट रिडक्शन वाले क्वेश्चन बहुत अच्छे से आपको कराए हैं, सारी चीजें उसमें तीनों चीजें मैंने बता रखी हैं, तीनों तरह के न्यूमेरिकल करा रखे हैं, स्टेट इक्वेशन वाले भी, टेबल वाले भी और रिडक्शन वाले भी, स्टेट डायग्राम वाले भी। तो वो न्यूमेरिकल बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाए थे। अगर आपने वो न्यूमेरिकल करे होंगे तो दोनों में से कोई सा भी क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से कर दिया होगा, और अच्छा इफेक्टिव क्वेश्चन ये वाला था, इसमें बहुत अच्छे से अगर करना था आपको तो, ठीक है। इसमें हर बार पेपर ऐसा ही आता है, लास्ट टाइम भी ऐसे ही आया था और इस बार भी ऐसे ही आया है कि एग्जाम्पल हमें अपनी तरफ से बनाने होते हैं जो कि स्टूडेंट नहीं बना पाते हैं और थोड़ा बहुत गड़बड़ कराते हैं, वरना इससे इजी पेपर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, seven question, describe the structure and functionality of a PLA. देखो पीएलए ही करा रखा है फिफ्थ यूनिट में, पीएलए और पीएल करा रखा है, मैंने ज्यादा कराया नहीं था फिफ्थ यूनिट में, मुझे पता था पीएलए और पीएल में से एक चीज मिल जाएगी देखने को, तो वही चीज करवा रखी है। गौरव सर, वो सॉरी अजय सर ने पढ़ाया था आपको ये वाला टॉपिक भी, तो पीएलए करा रखा है और पीएलए इसमें पूछ लिया है, तो दोनों में से एक क्वेश्चन करना था तो पीएलए आपने कर लिया होगा, साथ में टीटीएल भी करवा रखा है और टीटीएल भी पूछ लिया है यहाँ पर, तो दोनों ही क्वेश्चन बताए हुए हैं। तो ओवरऑल इस पेपर में अगर मैं बात करूं तो पेपर कितने मार्क्स का बनता है आपका, 119, यानी कि 119 नंबर का आपका टोटल पेपर बनता है। कैसे बनता है, सेक्शन ए में सेवन क्वेश्चन होते हैं, कितने मार्क्स के, 14 मार्क्स के, प्लस सेक्शन बी में फाइव क्वेश्चन होते हैं, कितने मार्क्स के होते हैं, सेवन सेवन मार्क्स, यानी कि 35 मार्क्स के हो गए। प्लस सेक्शन सी में टोटल कितने क्वेश्चन होते हैं, फाइव, और एक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है, एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन होते हैं, सेवन सेवन फोर्टीन, और फोर्टीन फाइव जा कितना होता है, सेवेंटी, तो सेवेंटी हो गया। तो टोटल जो ओवरऑल पेपर बनता है वो कितने का बनता है, वन वन नाइन मार्क्स का। इस total one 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 nine marks में से ये जो पैंतीस यानी कि सेक्शन बी में से दो क्वेश्चन में फोर्टीन मार्क्स की अगर कम कर दूं, तो अगर मैं इसमें से फोर्टीन मार्क्स में से वो वन वन नाइन में से फोर्टीन मार्क्स कम कर दूं तो वन जीरो फाइव मार्क्स का पेपर आपको पूरा पूरा हमारा पढ़ाया हुआ मिला है, जिसने बहुत सारे स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे सर ये चीज़ दे दो, वो चीज़ दे दो, ये प्रोवाइड करा दो, वो प्रोवाइड करा दो। मुझे पता था कोई नीड नहीं है कुछ भी प्रोवाइड कराने की, जितना करा रखा है उतना कंटेंट सफिशियंट है। जिसने डिटेल में स्टडी करी है, जिसने ऐप से हमारे कोर्स परचेज किया है, उसने बहुत अच्छा कर लिया होगा। अगर आप भी आगे आने वाले टाइम में कोर्स कोई परचेज करना चाहते हैं तो EduRudram Success Classes के नाम से परचेज डाउनलोड कर लीजिएगा, एप्लीकेशन हमारा प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, ठीक है। तो चलिए बेटा, ये तो हमारा हो गया किसका, डिजिटल Electronics का पेपर खत्म। अब मैं बात कर लेता हूँ Electronics, जिन बच्चों का Electronics का पेपर था उनका मैं Electronics का बात कर लेता हूँ, ठीक है। चलिए BOE किस पे चलते हैं, BOE 409 that means electronics engineering. ये भी हमारा किसका है, सेकंड ईयर के स्टूडेंट, ये भी BOE कोड का किस कुछ का 409 चलता है बस। और इसमें भी क्या है, हमारा Electronics इंजीनियरिंग का ये पेपर है। तो चलिए इसको भी मैं जल्दी से डिस्कस कर लेता हूँ और फिर पहले सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इसमें सेक्शन ए की। बहुत इजी पेपर आए हैं भाई, बहुत इजी। अगर आप अब भी ऐसा कर रहे हो कि नहीं होगा अच्छा तो फिर तो बेकार है आपका पढ़ना, बीटेक करना ही बेकार है। मैं तो बल्कि यही कहना चाहूँगा, क्योंकि इससे ईजी आपको देखने को नहीं मिल सकती हैं चीज़ें बेटा, ठीक है। पर लेकिन वही है ना, मेहनत या रिजल्ट किसको मिलेगा, जो परिश्रम करेगा, जो अच्छे से पढ़ेगा, जो मेहनत करेगा, उसी को तो रिजल्ट मिलेगा ओवरऑल। तो बेटा जो हम डिटेल में हमसे पढ़ा है वो बहुत अच्छा परफॉर्म करके आया होगा, इस चीज़ की गारंटी है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा इसको और ऊपर कर लेता हूँ जिससे पूरा अगर सेक्शन विजिबल हो जाए तो। आ गया जी भी, ठीक है, विजिबल है ना जी तक, हाँ पूरा जी तक विजिबल है, हाँ ठीक है। देखो क्या है, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, define the concept of PN junction and its formation. बताओ इससे ज़्यादा इजी कुछ मिलेगा क्या आपको? पीएन जंक्शन का कॉन्सेप्ट पूछ रहा है, इसके फॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट पूछ रहा है, कैसे फॉर्म होता है। मैंने डिप्लीशन लेयर आपको इतना बढ़िया करके समझाया है अपने डिटेल वीडियो में, डिप्लीशन लेयर कैसे फॉर्म होता है, तो वही प्रोसेस उसमें मैंने बताया भी था कि पीएन जंक्शन जो है हम किस तरह से फॉर्म करते हैं, किस तरह से फॉर्म हमारा होता है पीएन जंक्शन, तो उसी के बारे में फॉर्मेशन यहाँ पर बताना था और उसी में डिप्लीशन लेयर भी यहाँ पर बताना था, ठीक है। व्हाट इज डायोड कैपेसिटेंस, बताओ जो हमारा रिवर्स बायसिंग और फॉरवर्ड बायसिंग में जो डायोड हम यूज करते हैं, फॉरवर्ड बायसिंग में तो उसे एज ए कैपेसिटर हम यूज कर लेते हैं, तो वही हमारा ट्रांजिशन एंड डिफ्यूजन कैपेसिटेंस कहलाते हैं। फॉरवर्ड बायसिंग में डिफ्यूजन और रिवर्स में ट्रांजिशन, ठीक है। अगला अगर मैं बात करूं, explain the concept of voltage multiplier circuit. Voltage multiplier circuit that means ये हमें क्या प्रोवाइड करता है, जो पीक वोल्टेज है उनके मल्टीपल में हमें आउटपुट देता है। अगर वीएम हम इनपुट अप्लाई कर रहे हैं तो टू वीएम हमें आउटपुट मिलता है, अगर डबल डबलर यूज करें, ट्रिपलर यूज करें तो थ्री वीएम, क्वाड्रिपलर यूज करें तो फोर वीएम, मतलब जो पीक वोल्टेज है उसके मल्टीपल में हमें आउटपुट देता है। दैट मीन्स हमारा वो क्या कहलाता है, voltage multiplier circuit. Next question क्या कह रहा है, define the operation operating point या Q point of BJT. BJT की बायसिंग पड़ी है ना, बायसिंग के डेरिवेशन मैंने कराए हैं, उसमें क्यू पॉइंट हम क्या करते हैं, क्यू पॉइंट कैलकुलेट करते हैं ना ऑपरेटिंग पॉइंट में, ऑपरेटिंग पॉइंट कैलकुलेट करते हैं, क्या होता है VC and IC. Q point कैसे लिखते हैं, क्यू वीसीई।
Collector to emitter voltage and IC collector current, यही हमारा क्या कहलाता है, यही कोऑर्डिनेट्स हमारे क्या कहलाते हैं, क्यू पॉइंट, ऑपरेटिंग पॉइंट कहलाते हैं। ये एक्चुअल में होते हैं कहाँ, ये करेक्टरिस्टिक्स जो मैंने बीजेटी की करेक्टरिस्टिक्स आपको पढ़ा रखी हैं, इस तरीके से जो बीजेटी की आउटपुट करेक्टरिस्टिक्स होती है इस तरीके से, तो ये हमारा क्या होता है वीसीई आउटपुट वोल्टेज, ये क्या होता है आईसी। यहाँ पर हम एक लोड लाइन डालते हैं जो इफेक्टिव होता है हमारा सेंटर वाला, वही हमारा बढ़िया क्यू पॉइंट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि how does common mode rejection ratio CMRR affect op amp performance. CMRR common mode rejection ratio कितना बार बोला है, ओपैम्प का जो यूनिट है उसमें डेफिनेशन में मैंने बोला slew rate and common mode rejection ratio. अगला ये न्यूमेरिकल पोर्शन कब देंगे, थ्योरी का पोर्शन ज्यादा दे दिया टू मार्क्स में, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, define input offset voltage in op amp. बताओ ओपैम्प की दो टर्मिनोलॉजी दे दी, इनपुट ऑफसेट वोल्टेज मतलब क्या है कि इनपुट पे हम कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं कर रहे, फिर भी ओपैम्प के इंटरनल जो सर्किटरी होती है उसकी वजह से कुछ ना कुछ माइनर सा आउटपुट वोल्टेज मिलता है, तो वो किसकी वजह से मिल रहा है, इनपुट ऑफसेट वोल्टेज की वजह से, वही हमारा क्या कहला रहा है, इनपुट ऑफसेट वोल्टेज। अगला क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, describe the basic principle of operation of an oscillator oscilloscope. Oscilloscope का बेसिक प्रिंसिपल यहाँ पर, प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन यहाँ पर बताना था। ऑसिलोस्कोप सीआरओ, सीआरओ है ये, बस कितना सिंपल सा, पूरे के पूरे आपने बहुत अच्छे से यहाँ पर कर लिए होंगे। अगले सेक्शन की तरफ मैं चलता हूँ, सेक्शन नंबर बी, ठीक है। सेक्शन नंबर बी में अगर हम बात करें, बी में क्या कह रहा है, पहला ही क्वेश्चन देखो, चार यहाँ पर है, एक आ गया तो बात करेंगे उसकी। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, ए क्या कह रहा है, explain the formation of PN junction in a semiconductor diode. बताओ ये चीज टू मार्क्स में दे दी, ये चीज इन्होंने सेवन मार्क्स में पूछ ली, तो फिर बताओ वही वहां पे लिखा है वही यहाँ पर लिखना है। फिर उसके बाद और क्या पूछ लिया, हाँ define diode resistance, static and dynamic resistance पढ़ा रखे हैं ना, कमेंट करके बता दो, एकदम पढ़ा रखे हैं। जिसने कोर्स परचेज कर रखा है, डिटेल में पढ़ा है Electronics, वहां पर उनको पता है कि हाँ ठीक है पढ़ा रखा है ये। How does it vary with biasing condition, ये बायसिंग कंडीशन के साथ कैसे वेरी करते हैं रेसिस्टेंस, वो और बताना था यहाँ पर। सेक्शन बी क्या कह रहा है, explain the principle of operation of voltage multiplier circuit. Two marks, two marks वाले क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, यहाँ पर डिटेल में पूछ लिया है voltage multiplier circuit, voltage multiplier circuit बता देते और कौन कौन से होते हैं, हाफ वेव मतलब डबलर को उसमें एक्सप्लेन कर देते, सिंपल हाफ वेव और फुल वेव वोल्टेज डबलर यहाँ पर बता देते, बस सफिशियंट था। ट्रिपलर क्वाड्रिपलर मतलब सारे टाइप बताते और कोई सा एक डबलर वाला एक्सप्लेन कर देते बस। अगला क्या कह रहा है, explain the emitter bias configuration of BJT. देखो इस बार जो है ना न्यूमेरिकल को कन्वर्ट कर दिया इसने थ्योरी में ज्यादातर और डेरिवेशन में। Emitter bias configuration of BJT मतलब क्या पूछ रहा है ये, एमीटर बेस, एमीटर बायसिंग जो है, बायसिंग जो है एमीटर बायस सबसे लास्ट वाली पांचवी जो बायसिंग है उसकी यहाँ पर बात करा है, जिसमें हम एमीटर पे नीचे वाले टर्मिनल पर भी वोल्टेज अप्लाई करते हैं। फिफ्थ टाइप की जो पांचवी नंबर की जो बायसिंग है उस बायसिंग का डेरिवेशन यहाँ पर पूछ लिया। आगे क्या कह रहा है, draw and explain the block diagram of an op amp. Op amp का ब्लॉक डायग्राम बनाना था, चार ब्लॉक, इनपुट, इनपुट हो जाएगा, फिर हमारा इंटरमीडिएट स्टेज हो जाएगा, फिर हमारा क्या हो जाएगा लेवल शिफ्टिंग हो जाएगा, then उसके बाद आउटपुट कंडीशन हमारी हो जाएगी, ठीक है, क्लियर। और आगे क्या कह रहा है, design an inverting amplifier using op amp with a gain of minus five. देखो गेन दे रखा है, कौन सा, inverting op amp. Inverting op amp का गेन क्या होता है, ए वी अगर मैं बात करूँ या ए एफ़ अगर मैं बात करूँ तो कितना होता है? माइनस के R F upon R I कह लो या आर वन कह लो। और ये क्या होता है? V output upon V input. Clear? जिसने करा है समझ लो। Design and inverting amplifier using op amp with a gain, gain दे रखा है मतलब इसकी वैल्यू दे रखी है पूरी, आउटपुट अपॉन इनपुट कह लो या एवी कह लो। अब इनपुट रेसिस्टेंस दे रखा है टेन किलो ओम, यानी कि ये टेन किलो ओम दे रखा है और ये वैल्यू दे दी कितनी, माइनस के फाइव, ये माइनस के फाइव दे दी तो माइनस है तो माइनस कैंसिल आउट हो गया। ये कितना दे रखा है, आर आई टेन दे रखा है, ये कितना दे रखा है, टेन दे रखा है, और ये मल्टीप्लाई में ये नीचे डिवाइड में इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा टेन इंटू फाइव, यानी कि हो जाएगा आर एफ। फीडबैक रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, जिसका आंसर फिफ्टी होगा, fifty ohm kilo ohm, sorry kilo ohm में जिसका फिफ्टी किलो ओम होगा उसका आंसर आज आंसर जिसका होगा उसका आंसर सही है। ठीक है बेटा, समझ में आया ना? हाँ, माइनस गेन, अच्छा इसमें फिर हिंदी में लिख रखा, ठीक है। डिजाइन करना है तो बस ये फिफ्टी किलो ओम दे दिया, ये आ गया था। फिर उसके बाद डिजाइन करने के लिए इसने बोला है तो कैसे कर देंगे, ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से, पूरा इन्वर्टिंग इस तरीके से, ये वाला इन्वर्टिंग माइनस प्लस हो जाएगा इन्वर्टिंग वाला, इन्वर्टिंग वाले पे यहाँ पर एक रेसिस्टेंस लगा देंगे और यहाँ पर इनपुट वोल्टेज अप्लाई कर देंगे, वी इनपुट हो जाएगा। ये आर आई, आर आई कितना दिया हुआ है, टेन किलो ओम दिया हुआ है, तो टेन किलो ओम हो गया। यहाँ पर एक आर एफ लगा देंगे और यहाँ पर इसको ग्राउंड कर देंगे और यहाँ पर आउटपुट ले लेंगे। आर एफ हमने कैलकुलेट करा है कितना, फिफ्टी किलो ओम हो गया यहाँ पर, और बस ये बनाना था, खत्म। आगे क्या कह रहा है, डिस्क्राइब द, बताओ देखो डिजिटल वोल्टमीटर एक ही बता रखा, रैम टाइप, रैम टाइप होता है तो वही हो गया। Describe the ramp technique use in digital multimeter. अच्छा रैम टेक्निक डिजिटल मल्टीमीटर में पूछ लिया, ये रैम टेक्निक डिजिटल, ये एक्चुअल में डिजिटल वोल्टमीटर में होता है, लेकिन डिजिटल मल्टीमीटर में पूछा तो वही सिंपल वाला जो वोल्टेज आर आगे क्या कह रहा है, फोर वोल्टेज मेजरमेंट। बताओ ये क्या करना चाह रहा है, यानी कि ओवरऑल इसने कंफ्यूज करके पूछ लिया डिजिटल वोल्टमीटर ही, ramp technique use in digital multimeter for voltage measurement. अब बहुत सारे बच्चे इसको डिजिटल मल्टीमीटर पढ़ के डिजिटल मल्टीमीटर कर आए होंगे जिसने करा होगा, लेकिन इसमें एक्चुअल में ramp type digital voltmeter explain करना था, ठीक है, क्लियर। ये हो गया हमारा सेक्शन बी। क्या नहीं पढ़ाया हुआ अभी तक इसमें, जितने भी सारे क्वेश्चन आए ना सारे पढ़ाए हुए हैं, इसलिए मैंने क्या करा है अभी तक किसी पर भी सर्किल नहीं बनाया जो ना पढ़ाया हो इस तरह का, ठीक है। कितनी बार बोला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन सी का पहला ही क्वेश्चन तीसरे का ए क्या कह रहा है, describe the breakdown mechanism of Zener diode. Breakdown mechanism of Zener diode बताने हैं, यानी कि एवलांच ब्रेकडाउन और जेनर ब्रेकडाउन यहाँ पर एक्सप्लेन करने हैं। नेक्स्ट आगे एक न्यूमेरिकल देते हैं, जेनर ब्रेकडाउन पे न्यूमेरिकल है, कितनी बार बोला है, न्यूमेरिकल करा रखे हैं, जेनर ब्रेकडाउन पर भी न्यूमेरिकल करा रखे हैं मैंने, जेनर डायोड पर, वही जेनर डायोड पर सिंपल सा न्यूमेरिकल दे दिया यहाँ पर, बताओ सिंपल सा न्यूमेरिकल है, जेनर डायोड है, वी जेड और पी जेड यहाँ पर दे रखी है, पावर भी दे रखी है, जेनर डायोड की वोल्टेज भी दे रखी है, इनपुट वोल्टेज दे रखी है, लोड रेसिस्टर दे रखा है, इनपुट रेसिस्टर दे रखा है। बताओ और क्या चाहिए इसमें। How can a Zener diode be used as a voltage regulator, voltage regulator भी पढ़ा रखा है आपको।
Provide a schematic diagram and explain its operation, यानी कि वोल्टेज रेगुलेटर बताना था, दोनों केस बता दिए होंगे आपने। For the given zener diode network shown in figure determine VL यानी कि लोड वोल्टेज कैलकुलेट करनी है इसके अक्रॉस, वीआर यानी कि इसके अक्रॉस वोल्टेज कैलकुलेट करनी है, आईएल यानी कि इसके अक्रॉस करंट और इसके अक्रॉस करंट यहाँ पर भी। तो जिसने ये वोल्टेज एज रेगुलेटर या शंट रेगुलेटर एक्सप्लेन कर दिया होगा उसने न्यूमेरिकल भी बहुत अच्छे से कर लिया होगा, ठीक है। समझ में आ गई बात यहाँ तक। और जिसने ये नहीं करा होगा उसने ऊपर का क्वेश्चन कर लिया होगा, ऊपर का क्वेश्चन बहुत आसान था। फोर्थ की अगर मैं बात करूँ, बस दो तीन क्वेश्चन और रह गए हैं। फोर्थ की अगर मैं बात करूँ तो फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, explain the operation and characteristics of LED. लो बताओ, इसमें एलईडी दे दिया, ऑपरेशन किस पर, इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस प्रिंसिपल पर वर्क करती है, उसमें बताना था एलईडी के बारे में, थोड़ा सा करेक्टरिस्टिक्स बता देंगे उसकी। Discuss the application of LED in lighting and display technologies, ठीक है। क्या कहना है, एप्लीकेशन बतानी थी, कहाँ कहाँ एलईडी यूज नहीं करते, कहाँ कहाँ एलईडी यूज नहीं करते। जो पैनल लगा हुआ है, जो बोर्ड लगा हुआ है, ये भी तो एलईडी पैनल है, ठीक है। कहीं भी इंडिकेशन के लिए अगर पावर सप्लाई आ रही है नहीं आ रही, किसी वोल्ट मीटर हो गया है, कुछ भी हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यूज़ कर रहे हैं उसमें पावर के लिए एलईडी यूज़ करते हैं। सेवन सेगमेंट डिस्प्ले में हम एलईडी का यूज़ करते हैं। आपके कैल्सी में सेवन सेगमेंट डिस्प्ले होता है, एलईडी होती है इसमें। ये जो होता है ना यहाँ पर, ये स्क्रीन पे आप जब इसको ऑन करोगे और साइड से देखोगे ना कुछ भी लिखा है जीरो वन जो लिखा हुआ रहा है, ये एक्चुअल में किसकी वजह से आ रहा है, एलईडी की वजह से ही आ रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, discuss the operation and application of LCD in electronic display. तो एलसीडी कह लो या एलईडी, दोनों ही दे दिए, दोनों में से एक करना था, तो जो आपका पसंद का होगा वो आपने कर दिया होगा, दोनों ही बता रखे हैं। आगे चलो, पांचवा क्वेश्चन देखो, दोनों आ जाएंगे, नहीं आ रहे चलो पांचवा बता देता हूँ पहले। क्या कह रहा है, describe the construction and working of N channel J FET. N ही बताएं मैंने ज्यादातर आपको डिटेल में, पी को मैं कह देता था कि आप अपने आप से कर लेना, ऐसे ऐसे हो जाता है, तो एन चैनल दे दिया आपने, जे फैट कर दिया होगा, नहीं करा होगा तो एनहेंसमेंट टाइप मोड का मॉसफेट दे दिया। अब इसमें इसने एनहेंसमेंट टाइप मॉसफेट में ये नहीं बताया कि एन चैनल या पी चैनल, तो एन चैनल ही बता के आ जाते, दोनों ही कराए हुए हैं, कोई सा भी मतलब आपके चॉइस के ऊपर चल रहा था पेपर, पूरा पेपर, पूरा पेपर कराया हुआ है, पूरा पेपर ये वाला Electronics का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर मैं बात करूं, बस एक और रह गया इसके बाद सेवन सिक्स में अगर बात करूं, explain the circuit diagram of summing amplifier, बताओ पूरा इस बार इन्होंने थ्योरी और डेरिवेशन में कन्वर्ट कर दिया, न्यूमेरिकल तो दिया ही नहीं, तमीज से एक ही न्यूमेरिकल दिया, उसका मैंने सॉल्व और एक जेनर डायोड वाला, दो न्यूमेरिकल दिए हैं, ठीक है। तो समिंग एम्पलीफायर दे दिया यहाँ पर, explain the circuit diagram of operation of differentiator दे दिया, तो डिफरेंशिएटर कर लो या इंटीग्रेटर डिफरेंशिएटर होते हैं इस तरीके से, दोनों ही बहुत ईजी डेरिवेशन है, छोटे छोटे से। तो बहुत सारे स्टूडेंट समिंग भी करके आए होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट डिफरेंशिएटर भी करके आए होंगे, आप कौन सा करके आए हो कमेंट करके बताना मुझे, ठीक है। चलिए आगे मैं बात कर लूँ क्वेश्चन नंबर सेवन, या मैं कह दूं लास्ट क्वेश्चन, तो लास्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा क्या है, explain how voltage current phase and frequency are measured using CRO. बताओ कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, मेजर करते हैं, बहुत आसान बता रखा है ये भी। या दूसरा explain the working principle of digital voltmeter, यहाँ पर भी डीवीएम दे दिया, compare the advantage of DVM over the analogue voltmeter. अब देखो यहाँ पर डीवीएम दिया तो इसका मतलब वहां पर मल्टीमीटर ही पूछना चाह रहा होगा वो, तो वहां पर मल्टीमीटर बताए थे, यहाँ पर डीवीएम बताए थे, तो भी सही है दोनों।
क्योंकि दो जगह तो वोल्ट मीटर नहीं पूछेगा वो, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर फाइनली आपका पेपर हो जाता है। तो इस पेपर की अगर मैं बात करूँ, इस पेपर की अगर मैं बात करूँ, ये वाला जो पेपर है Electronics का, Electronics का जो पेपर है कितने का बना है, वन वन नाइन का। और कितने का आया है मेरा पढ़ाया हुए में से मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ पूरा वन वन नाइन का, यानी कि पूरा का पूरा पढ़ाया हुआ पेपर है। इस तरीके का पेपर मिल जाएगा कहीं इतना पढ़ाया हुआ किसी टीचर का आपको। इसलिए तो कहता हूँ बेटा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, आपके जो भी जूनियर्स हैं उनको शेयर करो हमारा चैनल, उन तक पहुँचाओ हमारे चैनल को, ताकि सब स्टूडेंट बहुत अच्छा स्कोर कर सके अपने एग्जाम में। कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका एग्जाम कैसा हुआ। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में या नेक्स्ट टॉपिक में या नेक्स्ट वीडियो में next time. Okay, thank you.